नमस्कार, UNIVERSAL TECHNICAL CLASSES में आप सभी का हार्दिक स्वागत। जिसने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया, subscribe कीजिए, like कीजिए और share कीजिए। जैसा कि आपको पता है, Oil india limited में वैकेंसी आई हुई है IT base पे। ये जो कंपनी है ऑयल इंडिया, भारत सरकार का उपक्रम है, जिसमें नवरत्न सेक्टर के अंदर आती है। ये नवरत्न कंपनी है, ये बात ध्यान रखना है। और परमानेंट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है। और इसमें जो आपकी पोस्टिंग के लिए दिया गया है, पोस्टिंग आपकी जो होगी असम और अरुणाचल प्रदेश जो है इसके आसपास होगी, ये ध्यान रखना है। और ग्रेड थर्ड की पोस्ट है, जिसके अंदर Electrician, FITTER सभी ट्रेड वाले भर सकते हैं। शानदार है FITTER वालों के लिए, इससे बढ़िया मौका नहीं है FITTER डीजल वालों के लिए। पे स्केल जो दिया गया है 26,600 से 90,000 तक। और इसमें जो, अ, ट्रेड वाइज जो वैकेंसी है वो देख लेते हैं। Electrician ट्रेड में जो IT जिनकी उनसे संबंधित जो है 38 पोस्ट है, एससी की 2, एसटी 4, ओबीसी 10, ईडब्ल्यूएस 3 और जनरल की 19। और इसमें एक चीज़ और मांगी गई है, Electrician का वर्कमैन परमिट होना चाहिए आपके पास, सरकार द्वारा या किसी मान्यता प्राप्त द्वारा Electrical लाइसेंस बोर्ड जो है उसके द्वारा एक लाइसेंस दिया जाता है, वो आपके पास होना चाहिए, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट कौन आपके लिए जो है वैकेंसी वो है FITTER। FITTER ट्रेड से जो है IT की हुई जिनकी 144 सीट है, सबसे ज़्यादा सीट FITTER की है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इससे बड़ी वैकेंसी जो है अभी फ़िलहाल में कोई नहीं आने वाली, तो इसलिए जो है तैयारी में लग जाइए। और ये अच्छी जॉब है, बहुत अच्छी जॉब है। इसके अलावा जो हम बात करें मैकेनिक मोटर व्हीकल में टोटल 42 सीट हैं और मशीन ट्रेड में 13 सीट। और इसके बाद मैकेनिक डीजल मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इनके लिए भी, डीजल वालों के लिए भी सुनहरा अवसर है, क्योंकि अभी फ़िलहाल में इतनी बड़ी वैकेंसी नहीं है कोई भी। इसके बाद हम बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड जो है उसके लिए 40 सीट हैं। इसके अलावा जो हैं और भी ट्रेड हैं जिनके पास second class boiler attender certificate है गवर्नमेंट के द्वारा अथॉरिटी प्राप्त, उनके लिए 8 सीट हैं। टर्नर ट्रेड वालों के लिए 4 सीट हैं यहाँ पे। और इसके अलावा जो है ड्राफ्टमैन, ड्राफ्टमैन जो है उसके लिए 8, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए 81, और जिनकी पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मैथमेटिक्स से जो है प्लस टू उनके लिए 44 सीट। सर्वेयर ट्रेड जिनका है उनके 5 सीट। वेल्डर ट्रेड के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सीटें कम है थोड़ी लेकिन 6 सीट हैं। इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ईएसएम जो है 5 सीट है। इसके बाद हम बात करें तो ये जो है बैच नंबर दिए गए हैं डिसेबिलिटी के हैं, ये ध्यान रखना है, ये इतना जो है देख लेना थोड़ा। और दूसरा जो हम बात करें एज लिमिट जनरल वालों के लिए 18 से 30 साल, एससी एसटी वालों के लिए 18 से 35 साल, ओबीसी वालों के लिए 18 से 33 साल दी गई है, ये बात ध्यान रखनी है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये। और इसके बाद हम बात करें तो जो आपका है कुछ रिलैक्सेशन भी दिए जाएंगे आपको, जो आपको मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। सिलेक्शन मेथड जो है उसमें हम बात करें तो अगर आपके पार्ट ए में दो कैंडिडेट के जो है नंबर सेम है तो पार्ट सी के आधार पे उनका सिलेक्शन होगा। अगर पार्ट सी में उनका जो है नंबर सेम है तो उनका पार्ट बी के आधार पे होगा, और पार्ट बी में भी सेम है तो उनका जो एज जिसकी ज़्यादा होगी उस आधार पे जो है सिलेक्शन प्रोसेस रखी जाएगी। इसके अंदर हम बात करें एग्ज़ाम से रिलेटेड जो पैटर्न है तो सबसे पहला पैटर्न है इंग्लिश लैंग्वेज, जिसके अंदर जनरल नॉलेज अवेयरेंस और क्वेश्चन oil india limited से संबंधित जो है बीस क्वेश्चन, और रीजनिंग अर्थमेटिक न्यूमेरिकल से बीस क्वेश्चन, साठ परसेंट जो है यहाँ पे वो आपके है रिलेवेंट टेक्निकल ट्रेड से संबंधित साठ परसेंट, सौ क्वेश्चन नंबर का पेपर होगा। टोटल जो है टू आवर का टाइम दिया जाएगा आपको। इसके अलावा जो है ये ध्यान रखना, ये मैंने बता ही दिया आपको, पार्ट बी में जिनके सेम होंगे तो एज बेस पे जो है आपका सिलेक्शन होगा, ये ध्यान रखना। इसके बाद हम बात करें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है, डॉक्यूमेंट जो आपको चाहिए उसके लिए ये डॉक्यूमेंट चाहिए भाई, सारे के सारे मार्कशीट होनी चाहिए टेंथ की पास, national trade N C V T S S C V T का जो है आपके पास जो है एन सी वी टी का जो है I T I certificate होना चाहिए। इसके अलावा Electrical वाले जो है उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है valid electrical permit first class और क्लास सेकंड का जो है गवर्नमेंट इलेक्ट्रिकल लाइसेंस बोर्ड की तरफ से दिया जाएगा, वो होना चाहिए आपके पास। इसके अलावा जो है बॉयलर वालों के लिए भी जो है सेकंड क्लास का जो है आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये सारा ध्यान रखना है। इसके अलावा जो आपको S C S T O B C के हिसाब से जो भी कंपलसरी डॉक्यूमेंट है आपके वो दिए गए हैं, वो भी चाहिए आपके। और इसका जो है हम आगे बात करें तो सबसे इम्पोर्टेंट जो है इसकी क्लासें बच्चों हम अभी जल्दी शुरू कर देंगे, FITTER वेल्डर सभी ट्रेड की। और लास्ट डेट जो है इसकी इम्पोर्टेंट वो है तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस और चौबीस आठ इक्कीस से स्टार्ट हुआ है, तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस रात बारह बजे तक फॉर्म भरे जाएंगे। और इसके लिए जो फीस रखी गई है ओबीसी जनरल के लिए दो सौ रुपये है। और इसके अलावा जो हम बात करें तो जो आपके ट्रेड से संबंधित जितना भी थियोटिकल है वो सारा हम जल्दी से जल्दी सारी लाइव क्लासें चालू करेंगे। और जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।